हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आप सभी के मैं स्वाथ करता हूँ अपने चैनले मीडियम टेक में आज हम बात करने वाले हैं आइफॉल कान के एक टीवी के बारे में जो टीसील की तरफ से आता है यह 40 इंच का टीवी है और फुल हेचीडी लेडी स्मार्ट एंडरोइड टीवी है विट नेटफ्लिक्स 40 f2a इसका मॉडल है तो चली वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो इसका तीन वेरियंट जो है यह टीवी तीन वेरियंट में आता है पहला 32 इंच है दूसरा 40 इंच है और तीसरा 49 इंच है तो इस में सबसे पहले एक यूनिट टीवी का होगा दूसरा जो है रिमोट होगा उसमें आपको वाइस सर्च मिल जाएगा तो गूगल असिस्टेंट जो है आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने रिमोट से ही और स्टैंड मिल जाएगा वाल माउंट यूजर मैनूल एंड वैरेंटी क 9 इंच ले सकते हैं अगर आपको मीडियम चाहिए तो 40 इंच का ज़रूर ले सकते हैं स्क्रीन टाइप जो है वो यह लीडी है रेजिलूशन स्क्रीन की जो है वो 1920 x 1080 पिक्सल्स है तो यह 4K TV तो नहीं है पर Full HD TV आपको ज़रूर मिल जाएगा तो HDMI पोर्ट जो है इसमें इंटरनेट आप आसानी से आक्सेस कर सकते हैं और 3D डॉंगल वगएरा तो नहीं लगा सकते हैं लांच यह 2018 का है तो यह टीवी जो है लाश्ट यहर का है इधरनेट इसमें आपको एक मिल जाएगा तो काफी अच्छी बात है आपको इसमें जो है इधरनेट का एक्सेस भी मिल जाएगा हेडफोन जैक भी आप जो है इसमें लगा सकते हैं उसका भी ऑप्शन आपको ज़रूर मिल जाएगा वीविंग एंगल की बात करें तो टीवी की 178 डिग्रिस वीविंग एंगल से पैनल जो है इसका ए प्लस ग्रेट पैनल है तो पिक्चर क्वालिटी काफी ची ऑने वाली है इसरीडूरा आपको इस टीवी में जोह स्पोर्स मोड भी मिल जाएगा तो अगर आप जोह स्पोर्स कोई देख रहे है जैसे क्रिकेट या फुट्बॉल तो आप उससे जोह स्पोर्स मोड पे लगा के देख सकते हैं तो आपको जो पिक्चर क्वालिटी क काफी अच्छी दिखेगी स्पोर्स मोड पर इसमें आपको क्वाड कोर का प्रोसेसर मिल जाएगा रैम जो है वह 1.5 जीबी की मिलेगी इसमें और स्टोरेज जो है वह 8 जीबी का मिल जाएगा और इसमें आपको नेटफ्लिक्स यूटूब होट स्टार जैसे स्ट्रीमिंग आप्स पूरे के पूरे सपोर्टेड है तो थोड़ी टीवी में जो है नेटफ्लिक्स या होट स्टार जैसा यह दो एप्लिकेशन जो है सपोर्टेड नहीं होता है किसी किसी टीवी में नेटफ्लिक्स नहीं होता होता है किसी टीव में होटका नहीं होता है पर इस टीवि में है सारी के सारी अफ्लीकेशन सपोडेड हैं ओप्रेटिंग सिस्टम जो है वह एंडॉइड है 8.0 इसका वर्जन है इंडॉइड वर्जन इसमें आपको स्क्रीम mirroring भी मिल जाएगा screen mirroring से जो है आप अपने टीवी में अपने mobile phone को आसानी से connect कर सकते हैं और जो है अपने phone के content को बड़े से screen पे देख सकते हैं अगर आप game खेलना चाहे अपने phone पे तो आप जो है direct stream कर सकते हैं अपने बड़े से टीवी के screen पे app store इसमें जो है आपको Google Play Store मिलेगा तो आप जो है सभी के सबे apps games और जो है movies enjoy कर सकते हैं आसानी से app store के जरिये और speakers जो है इसमें आपको दो मिलेंगे तो speaker में जो है technology आपको doll by digital की जो है technology मिल जाएगी तो जो है अच्छी sound quality भी आपको इसमें मिलेगी speaker output जो है वो 10 watts का है तो दोनों speakers का मिला के आपको 20 watts का मिल जाएगा speaker का output तो overall अब weight की बात करते हैं TV का weight कितना होगा तो TV का weight जो है वो 6.1 kg का होगा total weight जो तो काफी जो है थोड़ा भारी हो जाता है 6 kg का आज कल के TV जो है काफी ज्यादा light आ रहे हैं तो यह थोड़ा सा जो है weight ज्यादा हो सकता है और price की बात कर लेते हैं अब तो price जो है इसका आपको 19,999 रुपीज में जो है आपको यह टीवी अगर आप खरीदना चाहें तो आप जो है खरीज सकते हैं flip card से direct मैं आपको जो है link नीचे description में provide कर दूँगा flip card पे यह जो है टीवी आपको मिल जाएगा एक android टीवी है अगर आप जो है android टीवी लेना चाहते हैं तो हाला कि यह 2018 में launch हुआ था अगर आपको 2019 के टीवी लेटेस्ट वर्जन चाहिए तो आप जो है मेरे दूसरे वीडियो भी चेक कर सकते हैं तो मैंने 2019 के टीवी पे भी वीडियो बनाया है तो अगर आपको यह टीवी पसंद आता है तो इसे आप खड़ी सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आ हो तो इसे like, comment, share जरूर कर दीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चेलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग वंदे मातनी